Zombie Apocalypse.
So hi guys and welcome back to our gaming channel S K gaming zone. So guys यार फाइनली भाई ये रही अपनी सेटअप टूर की वीडियो, जिसके लिए गाइस तुम लोगों में से किसी ने भी नहीं बोला था, लेकिन यार मेरा मन किया चलो एक सेटअप टूर की वीडियो डालते हैं, क्योंकि भाई अपना जो पुराने वाला चैनल था जिसका नाम था sk gaming zone, जिसपे वन मिलियन प्लस सब्सक्राइबर थे, वो गाइस आपको पता चला होगा कि भाई वो हैक हो चुका है। उसको हैक हुए सात से आठ महीने हो चुके हैं। भाई बड़ी मुश्किल से भाई हिम्मत जुटा के मैं ये नए वाला चैनल बनाया और आप लोगों ने गाइस इतना ज़्यादा सपोर्ट दिखाया यार, दिल से thanks यार आप लोग का। भाई आपने इतना जल्दी भाई एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दिए, सो सभी का दिल से thanks यार। तो आप लोगों को गाइस मेरा नया वाला सेटअप दिखाने वाला हूं और थंबनेल में मैंने डाला है भाई ajju bhai जैसा सेटअप। तो ajju bhai जैसा सेटअप तो नहीं होने वाला,
कैसा लगा मेरा मजाक?
लेकिन गाइज जितना भी है भाई मैंने मेरी मेहनत से करा है और तुम लोग को भी भाई मेरे हिसाब से अच्छा लगेगा। हर यूट्यूबर का जो ड्रीम सेटअप होता है वो मैंने भाई मेरे लिए रेडी करा है। तो आप लोग इस वाली वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि ये वाली वीडियो गाइज मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है। प्लीज़ इसको एंड तक देखना एंड वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको पसंद आए तो, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, क्योंकि अभी तो वन के हुए हैं यार, वन मिलियन से वन के पे आना भाई कितना बुरा लगता है यार। जल्दी से गाइज इस वाले चैनल के ऊपर टेन के सब्सक्राइबर करा दो यार, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। चलो गाइज सीधा मिलते हैं सेटअप टूर पे। सो गाइज यार फाइनली भाई पड़ोसियों के घर की छत से उतर के मैं मेरे घर पे आ चुका हूँ और अभी चलो अंदर चलते हैं और आपको दिखाता हूँ गाइज मेरा नया सेटअप। तो भाई ये है अपना गेमिंग रूम और जैसे ajju bhai ने अपनी वीडियो में बोला था भाई कि कुछ लोग आर जी बी लाइट लगा के पूरा चांदनी बार बना देते हैं, तो हाँ भाई मैंने चांदनी बार बना रखा है, ठीक है।
अच्छा।
देख सकते हो यार लाइट वाइट मैंने लगा रखी है, क्योंकि भाई मेरे को लाइटिंग भाई बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। ऐसी बात नहीं है कि भाई कुछ शो ऑफ के लिए मैंने लाइटिंग लगा रखी है।
ठीक है, समझ गया।
और देख सकते हो भाई ये मैंने काफ़ी टाइम पहले बनवाया था, जब मेरे एक मिलियन सब्सक्राइबर हुए थे तो मैंने ये वाला अमेज़ोन से ही बनवाया था। और उसके बाद भाई ये वाला अगर तुम देखोगे free fire मैक्स वाला, तो ये भी जलता है, लेकिन जब से free fire बैन हुआ इंडिया में तो मैंने इसको जलाना बंद कर दिया है।
Emotional damage.
इसके अलावा गाइज अपने दो अनमोल रतन देख सकते हो भाई, अपना sk gaming zone का सिल्वर प्ले बटन और ये भाई अपने आ, दूसरे चैनल का सिल्वर प्ले बटन जिसका नाम था फंटूश वाइन्स। ये चैनल भी अभी नहीं है, वो चैनल भी नहीं है, दोनों चैनल गए। अभी यार तुम एक चीज़ देखो, ये सिल्वर प्ले बटन और वो सिल्वर प्ले बटन, इनके बीच में तुमको कुछ ये गैप नहीं दिख रहा, तो ये गैप है भाई इस वाले चैनल के सिल्वर प्ले बटन के लिए। बिल्कुल यार इस वाले चैनल के ऊपर भी जल्दी से एक लाख कराओ यार, ताकि इनके बीच में मैं एक और सिल्वर प्ले बटन लगा सकूं।
तो उससे मेरा क्या फायदा?
और तुम लोग एक चीज सोच रहे होगे भाई इसके पहले वाले चैनल के ऊपर एक मिलियन सब्सक्राइबर थे तो इसका गोल्डन प्ले बटन कहाँ है? तो भाई गोल्डन प्ले बटन हमें यूट्यूब ने नहीं दिया, किस्मत ही भाई पूरी खराब चल रही थी। यूट्यूब वालों ने ना तो हमें गोल्डन प्ले बटन दिया, ऊपर से भाई हमारा चैनल की ऐसी तैसी करी वो अलग से। और जब चैनल हैक हुआ तो मैंने यूट्यूब मतलब जो सपोर्ट टीम से इतनी भीख मांगी, उसमें भाई उन लोगों ने जो मेरी हेल्प करी है, मतलब क्या ही हेल्प करी है, वो लोग हेल्प कर देते तो शायद मेरा चैनल वापस आ जाता। बहुत ट्राई किया मैंने। रूम के अंदर घुसते भाई सबसे पहले ये वाली अलमारी आती है जो कि मैंने कल ही खरीदी है और इसके ऊपर गाइस ये जो टेडी बियर्स का भंडार लगा हुआ है, ये मेरे नहीं है भाई, मेरे किस काम के, ये अनीशा के टेडी बियर्स हैं। सबसे पहले गाइस चेयर से चालू करते हैं। ये भाई अपनी ग्रीन सोल की चेयर जो कि मैंने खरीदी थी समथिंग अठारह उन्नीस हज़ार की, ठीक है। तो ये अपने पास चेयर है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। उसके बाद भाई यहाँ पे हम देखें तो ये अपना पीसी है गाइज। तो कहाँ से चालू करें, मेन पीसी से चालू करते हैं, ठीक है। तो ये अपना पीसी है ना, इसके अंदर गाइज अभी जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो I think Ryzen nine है कुछ, तो समथिंग तीस चालीस हज़ार रुपये का प्रोसेसर है। उसके बाद अगर आप ग्राफिक्स कार्ड की बात करोगे तो मतलब बहुत ही हल्का ग्राफिक्स कार्ड है। इसके अंदर जो है G T X sixteen sixty super है, ठीक है। तो बहुत सस्ते वाला ग्राफिक्स कार्ड है, पंद्रह बीस हज़ार रुपये का, बीस हज़ार रुपये का I think आ जाता है। लेकिन जब मैंने खरीदा था ना भाई, उस टाइम पे मेरे को चालीस हज़ार का पड़ा था, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड के प्राइसेस उस टाइम पे बहुत ज़्यादा महंगे हो रखे थे, ठीक है। उसके बाद गाइज तुम लोग देख सकते हो भाई, ये है अपना मॉनिटर। ये एक गाइज समथिंग सत्ताईस इंच का कर्व्ड मॉनिटर है और ये एसर का है। इससे पहले गाइज मेरे पास एम एस आई का मॉनिटर था, कुछ दिन पहले तक ही मेरे पास वो मॉनिटर था। उस वाले मॉनिटर के साथ क्या हुआ ना, वो तो मैं एक अलग वीडियो के अंदर आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि गाइज वो मॉनिटर भाई टूट गया और वो भी भाई मतलब इतने बुरे तरीके से टूटा कि वो मॉनिटर रिपेयर होने के लायक नहीं रहा। अब देखो यार, इसके बाद भाई ये वाला फ़ोन तुमको दिख रहा होगा, तो ये है गाइज मेरा मेन फ़ोन, ठीक है। देखो अभी अभी मैंने वीडियो भी एक अपलोड किया था मेरे दूसरे चैनल के ऊपर। तो ये गाइज अपना मेन फ़ोन है, ये है मोटोरोला का, पता नहीं जी फिफ्टी फोर है या कौन सा है, सस्ता फ़ोन है, मतलब पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का फ़ोन है। ये मेरा मेन फ़ोन है, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पे आए तो ये अपना कीबोर्ड है। कीबोर्ड भी ज़्यादा महंगा नहीं है, समथिंग पंद्रह सौ दो हज़ार का कीबोर्ड है। अच्छा कीबोर्ड है, इसमें लाइटिंग वगैरह सारी चीज़ें और अच्छा है, रेड गियर का है। उसके बाद ये एंटी स्पोर्ट्स का माउस है, माउस भी समथिंग पाँच सौ छः सौ रुपये का होगा, ठीक है। मैंने पीसी पे हाँ खर्चा किया है, मैंने बढ़िया वाला प्रोसेसर लगवाया है। रैम अगर आप देखोगे तो इसके अंदर सिक्सटी फोर जी बी का रैम है, ठीक है। और बाकी सब मतलब परफॉर्मेंस वगैरह मेरे हिसाब से बस ग्राफिक्स कार्ड इसके अंदर लो एंड है, बाकी ये पीसी भाई पूरा मतलब मस्त पीसी है, कुछ भी इसके अंदर कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद भाई ये अपने हेडफोन देख लो, हेडफोन की भाई पूरी मैंने खाल उधेड़ रखी है, देख सकते हो यार क्या हालत हो रखी है। ये हेडफोन मैंने समथिंग गाइज डेढ़ दो साल पहले खरीदा था, ये हाइपर एक्स का हेडफोन है, समथिंग छः हज़ार रुपये का आता है। तो ये भाई मैंने चेंज नहीं करा है क्योंकि गाइज ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और भाई इतना हल्का है भाई, क्या ही बोलूँ गाइज, बहुत ज़्यादा हल्का है। तो अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो ये मेरे रोड के माइक से रिकॉर्ड हो रही है, जो कि मैं मेरे फ़ोन पे कनेक्ट करके रखा है। और ये जो मेरा माइक है ये हाइपरएक्स का माइक है, जो कि समथिंग दस बारह हज़ार रुपये का आ जाता है। मैंने लिया था उस टाइम में शायद पंद्रह हज़ार का था। और ये माइक का क्वालिटी बहुत बढ़िया है, आप मेरी वीडियोस में देख सकते हो इसका साउंड कितना बढ़िया आता है। और वो साउंड भाई बिल्कुल अनएडिटेड होता है, मैं उसको एडिट तक नहीं करता क्योंकि एडिट की ज़रूरत ही नहीं पड़ती भाई, ये माइक है ही बहुत मस्त। अभी यार जिनको नहीं पता उनको बता दूं भाई, मैं रूटर पे लाइव भी करता हूँ। तो ये मेरा वेबकैम है जो कि मैं वहाँ पे फेस कैम लाइव करता हूँ। तो ये लॉजिटेक का सी नाइन थर्टी ई ऐसा कुछ इसका मॉडल है, दस ग्यारह हज़ार रुपये का आ जाता है। रिंग लाइट है भाई, ये डिजिटेक की रिंग लाइट है, टूट चुकी है भाई, ये भी मेरे हाथ से गिर गई थी तो ये भी टूट चुकी है। अब उसके बाद यार ये देख सकते हो ये जी लैंप, जो मतलब भाई जी मतलब सॉरी कुछ और मत समझना भाई, ये गूगल लैंप है।
अच्छा। <laughs>
तो भाई इसके अंदर आप गाने सुन सकते हो, इसके अंदर आर जी बी लाइट है जो कि अपने गेमिंग माहौल में और थोड़ा रंग भर देती है। उसके बाद भाई ये देखो यार, ये क्या है गाइज, ये भाई शायोमी का कैमरा है, थ्री सिक्सटी डिग्री पूरा ये कैमरा है भाई। ये मेरे पे निगरानी रखने के लिए है कि मैं पीसी में क्या कर रहा हूँ, रात को क्रोम में क्या चल रहा है।
गजब टोपीबाज आदमी।
कोई कमेंट में ये मत बोलना कि भाई ये अनीशा ने लगवाया है।
इसके बाद भाई ये क्या है, ये डायरी है क्या? अरे नहीं भाई ये डायरी नहीं है गाइस, ये अपना आईपैड है, ठीक है। तो ये है iPad tenth generation, something forty thousand का आता है। तो ये भाई मैंने इसलिए लिया क्योंकि यार देखो मैं एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करता हूँ, लेकिन गाइज़ कभी कभी इंपॉर्टेंट एडिट वगैरह करना पड़ता है, तो भाई फ़ोन में मुझे बहुत दिक्कत होती है क्योंकि मुझे पीसी में एडिट करने की आदत है, तो मैंने आईपैड ले लिया। मेरे पास गाइज़ ये वाली वॉच है जो कि भाई बहुत पुरानी है, समथिंग इसको तीन साल हो गए होंगे। ये एप्पल वॉच ऐसी है, एप्पल वॉच ऐसी है, समथिंग uh, ये थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास मैंने खरीदी थी। इसके बाद गाइज मेरे पास है भाई ये वाली एप्पल वॉच अल्ट्रा, जो कि तुमको पता होगा भाई ये कितनी महंगी आती है। और गाइज ये वाली वॉच मैंने खरीदी थी भाई ढाई हज़ार रुपये की, क्योंकि गाइज ये एप्पल वॉच अल्ट्रा का क्लोन है, ये कॉपी है।
दिमाग खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी।
अब यार काफ़ी सारे बंदों का है ना, मतलब एक दो कॉमन क्वेश्चन रहते हैं कि भाई तुम कौन सा एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो या फिर तुम कौन सा वॉइस रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो। तो भाई मैं दिखाई देता हूँ इस वाली वीडियो के अंदर। तो भाई देख सकते हो यार थंबनेल वगैरह बनाने के लिए मैं यूज़ करता हूँ अडोब फोटोशॉप, जो कि अभी मैं एक थंबनेल एडिटर को ढूंढ रहा हूँ, तो जल्दी सारे के सारे थंबनेल जो है वो मेरे एडिटर भाई साहब ही बनाएंगे। उसके बाद वीडियो एडिटिंग के लिए मैं यूज़ करता हूँ वंडरशेयर फिल्मोरा, और भाई आ, और क्या बात थी, हाँ ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए मैं ओडेसिटी यूज़ करता हूँ, जो कि काफ़ी अच्छा ऑडियो रिकॉर्डर है। तो भाई यार सेटअप टूर तो इतना ही था, लेकिन अभी मैं थोड़े से सिनेमैटिक शॉट डाल देता हूँ ताकि setup tour video setup tour video जैसी ही लगे। तो बस यार गाइज आज की सेटअप टूर वीडियो इतनी सी थी। I hope कि आपको भाई मेरा सेटअप टूर अच्छा लगा होगा। कैसा लगा मेरे को कमेंट करके जरूर से बताना। एंड गाइज अगर आपको होम टूर का वीडियो चाहिए तो वो भी मैं लेके आऊंगा, आप लोग कमेंट कर देना होम टूर। एंड यार एक चीज और गाइज, अभी मैं बहुत जल्दी भाई क्यू एन ए करने वाला हूँ फाइव के सब्सक्राइबर पे। मुझे पता है जिस हिसाब से तुम लोग सपोर्ट कर रहे हो फाइव के तुम लोग जल्दी करा दोगे, तो फाइव के पे क्यू एन ए आएगा। तो इस वाली वीडियो के अंदर ही गाइज तुम लोग अपने क्वेश्चन पूछ सकते हो। कमेंट में गाइज अपने क्वेश्चन पूछो, सारे क्वेश्चन भाई मैं क्यू एन ए वीडियो के अंदर पिक करने का ट्राई करूंगा, तो क्वेश्चन पूछ सकते हो भाई इस वाली वीडियो के कमेंट में। तो बस यार आज के इस वाली वीडियो के लिए इतना ही था। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और जल्दी से यार ये जो इन दोनों के बीच में गैप है ना फिल कर दो यार, एक और सिल्वर प्ले बटन चाहिए तो सब्सक्राइब कर देना। चलो गाइस मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye guys, love you all.